दोस्तों, ये वीडियो में हम बात करेंगे डॉलर और rupee के बारे में। बड़ा उलटफेर जो है वो हमें यहाँ पर नज़र आ रहा है, तो वो मैं यहाँ पर आपके साथ में शेयर करूँगा कि rupee जो है वो आने वाले समय के अंदर मजबूत हो सकता है और डॉलर का जो भाव है अभी कुछ लगभग 81.75 के आसपास, वो गिरकर थोड़ा सा कम हो सकता है। कितना हो सकता है उसकी चर्चा जो है वो हम ये वीडियो के अंदर पूरा करते हैं। तो यहाँ पर डॉलर के अंदर जो है वो सपोर्ट निकल के आता है एक अच्छा जो है लगभग लगभग 81.25 के आसपास। अगर हम ये लेवल जो है वो नीचे की तरफ डॉलर में ब्रेक करते हैं 81.25 का लेवल, तो फिर यहाँ से गिरावट जो है वो हमें देखने को मिल सकती है और ये गिरावट जो है वो तकरीबन 74.50, उसके नीचे चलते हैं तो 70.25 और 66, ये लेवल जो है वो हमें डॉलर के अंदर नीचे की तरफ देखने को मिल सकते हैं। तो जो भी दोस्त जो है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हो वो ये आने वाले समय के अंदर जो है वो 81.25 का लेवल जो है वो ध्यान में रखना चाहिए। ऐसा मेरा मानना है, ऐसा मेरा टेक्निकल एनालिसिस जो चार्ट मुझे बता रहे हैं वो मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो आपको जो है वो यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। और ऊपर में जो लेवल आता है दोस्तों उसका वो है 83.75 के आसपास। अगर ये लेवल ऊपर की तरफ काटता है तो फिर तेज़ी जो है वो और बढ़ेगी, अदरवाइज़ यहाँ से गिरावट जो है वो डॉलर में हमें देखने को मिल सकती है। और गोल्ड के चार्ट भी कुछ ऐसा बता रहा है कि डॉलर के अंदर बड़ा उलटफेर हो सकता है, क्योंकि आपने देखा होगा कि गोल्ड भी अभी काफ़ी तेज़ी कर रहा है और गोल्ड में भी ये तेज़ी के संकेत जो है वो आगे बढ़ रहे हैं और गोल्ड भी ऊपर के लेवल जो है वो दिखा सकता है। तो गोल्ड के अंदर आप जानकारी चाहो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम जो है वो रेगुलरली गोल्ड, सिल्वर और बाकी की अपडेट जो है वो लगातार देते रहते हैं। वीडियो सुनने के लिए आपका धन्यवाद।